Hi guys welcome back to OptinInfluencers आज के डेली क्रिप्टो हिंदी में आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है। गाइस आज हम बात करेंगे BITCOIN के अपडेट को लेकर, साथ ही साथ हम लोग देखेंगे न्यूज़ क्या आई हुई है। BITCOIN के अपडेट को लेकर बात करें तो 63 64 का एक एरिया जो है मैंने आपको बताया था कि ये सपोर्ट हो सकता है इस क्रैश का एंड काफ़ी अच्छा सपोर्ट अभी तक तो ये साबित हुआ है। एंड कैंडल इसी रेंज में रह के यहाँ से एक ये जो येलो जो ग्रीन कैंडल बनी है वो काफ़ी हाई बनी है एंड इसको यहाँ से बुलिंजर बैंड के मिड से अगर ये इसको होल्ड करता है तो हमारे लिए एक अच्छी चीज़ होगी, क्योंकि BITCOIN यहाँ से रिकवरी करना स्टार्ट कर देगा। और रिकवरी का मतलब ये है कि अपने ऑल टाइम हाई को बना के ये हो सकता है नेक्स्ट फिर से ये उस ऑल टाइम हाई के पास आए एंड 72 75,000 की रैली करे। एंड यहाँ पर ये उस, आप एक चीज़ ध्यान रखना कि जितनी ज़्यादा BITCOIN ऑल टाइम हाई बनाएगा उतना ज़्यादा क्रैशेस के चांसेस आते हैं। तो आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा, जितने भी लोगों ने अभी डिप में, अभी मार्केट क्रैश में कॉइन्स को उठाया, मैंने आपको बताया भी थे कई कॉइन्स जैसे एटॉम हो गए, बहुत से ऐसे कॉइन्स हैं जो आपको डिप में मिल रहे थे डिस्काउंट में, तो आपने लिया होगा। I hope अगर आप हमारे चैनल पे पहले से हो तो आपको मालूम होगा, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कौन से कॉइन्स आपको डिप में लेने चाहिए, कौन से कॉइन्स की रेंजेस अच्छी है। तो मैं ये समझता हूँ कि आप लोगों को ये मालूम होगा, ठीक। एंड अगर हम बात करें यहाँ पर BITCOIN के बारे में, तो BITCOIN को लेकर जितना ब्लड बाथ होना था वो मेरे ख्याल से हो चुका है, ठीक। एंड फिलहाल के लिए अगर ब्लड बाथ होगा तभी होगा जब कोई बहुत बुरी खबर आती है। जब तक नहीं आ रही तब तक हम इसको एक अच्छा खासा मूव लेता हुआ देख सकते हैं, थोड़े बहुत डंप्स के साथ, बट वो डंप इतना नहीं होगा जितना अभी ये वाला हुआ था ब्लड बाथ। तो इसी के साथ हम अपने सेशन को स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। मैं अपने चैनल पर जो भी बताता हूँ अपने एक्सपीरियंस से, अपने रिसर्च से रिलेटेड बताता हूँ। तो अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो, कुछ भी ऐसा लगे कि ये भाई क्या बोल रहे हैं, तो आपको उसके बारे में पढ़ना चाहिए। जो भी मैं बता रहा हूँ, अगर मैं एटॉम या कॉस्मोस बोल रहा हूँ तो पढ़िए, अगर मैं पॉलीप्ले, मेटा प्ले कोई भी बोल रहा हूँ तो आप जाके उसके बारे में रिसर्च ज़रूर करिए और अपने हिसाब से, अपने रिस्क के हिसाब से पैसा लगाइए, क्योंकि इवेंचुअली पैसा मेरा नहीं है, पैसा आपका है जो जाएगा। I don't send message to anyone और आस्क फॉर मनी। मैं किसी से भी पैसे नहीं मांगता, किसी को मैसेज खुद से नहीं करता। स्कैमर्स हो सकते हैं, प्लीज़ बच के रहिएगा, ऐसे लोगों को पैसे मत दीजिएगा। मेरा, मेरा जो है, मेरी तरह से बात करेंगे, मेरी तरह आईडी ले लेंगे या मेरी डीपी लगा लेंगे, कुछ भी करेंगे आपको झांसे में डालने की, बट बच के रहिएगा। Your money is your responsibility, kindly think before sending और स्पेंडिंग। अब चलते हैं हम पहली न्यूज़ को लेकर। पहली न्यूज़ तो ये है कि एएमसी थिएटर्स जो कि बोल रहा था कि BITCOIN, Ether, Litecoin and BITCOIN Cash को ये एक्सेप्ट करेगा, वो किक स्टार्ट कर दिया है इन्होंने। इन्होंने बोला था कि ये एक्सेप्ट करेगा, बट फ़िलहाल के लिए इन्होंने शुरू कर दिया है। अब डायरेक्टली आप आराम से टिकट्स जो है फिल्म्स के आराम से ख़रीद सकते हैं पिक्चर्स के लिए। ऑस्ट्रिया जो है वो प्लान कर रही है कि क्रिप्टो करेंसीज पे टैक्स लगेगा, ठीक। ऑस्ट्रिया का ये जो डिसीजन है ये इंडिया के डिसीजन को भी इम्पैक्ट कर सकता है एंड इंडिया के जो फ्यूचर है क्रिप्टो करेंसीज को लेकर शायद से ऐसा ही कुछ हो।
Austria plans to tax crypto currencies like stocks वो इक्वल ट्रीटमेंट। इक्वल ट्रीटमेंट की बात कही गई, यानी स्टॉक पे जितना टैक्स लगता है उसी हिसाब से क्रिप्टो पे लगेगा और क्रिप्टो को एक एसेट इन्वेस्टमेंट के तौर पे देखा जाएगा, इन्वेस्टमेंट कम्युनिटी के तौर पे। 50% of generation Z and 36% of millennials prefer crypto currencies for salary. तो आप समझ सकते हो जेनजी वाले नो, जेनजी, जेनजी वालों ने तो 50% से ज़्यादा लोगों ने बोला है कि वो अपनी सैलरी जो है, अ, लेना चाहेंगे क्रिप्टो में, और ये बहुत बड़ी बात है। Researchers believe younger digital natives embrace crypto because they grew up with innovative tech. Innovative tech पे ग्रो होने की वजह से उन्हें लगता है कि क्रिप्टो ही बेस्ट ऑप्शन होगा सैलरी लेने के लिए। तो ये जो रिपोर्ट थी वो काफ़ी अच्छी थी। माइक्रो स्ट्रेटजी के सीईओ ने बोला है, जिनका नाम MICHAEL SAYLOR आप लोग जानते हैं, उन्होंने कहा है bitcoin is going up forever. और इसके लिए इन्होंने काफ़ी वैलिड एक चीज़ भी बोली, समझाया है। उन्होंने कहा है my point is that there this never going to be more than 21 million bitcoin, so it's a very fix supply, it's the only scarcity that anybody can invest in in the world. यानी BITCOIN सबसे स्कार चीज़ है दुनिया में अगर देखा जाए, जो कि फिक्स ही रहेगी, उसको किसी भी तरह से बढ़ाया नहीं जा सकता। Every other asset that you can buy as an inflation hedge like real estate or stock or gold or commodities, all of those things have a supply that's going to increase as the price goes up, but you can't increase the supply of bitcoin. मतलब आप BITCOIN का सप्लाई नहीं बढ़ा सकते, और जितनी भी चीज़ें उनका सप्लाई बढ़ जाता है थोड़ा-थोड़ा करके। अगर गोल्ड है तो गोल्ड का भी कहीं ना कहीं से गोल्ड निकाला जा रहा है, कहीं ना कहीं से गोल्ड आ रहा है, तो जितनी भी इन्वेस्टमेंट के लिए कमोडिटीज़ है उनका प्राइस भी बढ़ता है, डिमांड बढ़ता है, उनके हिसाब से वो स्टॉक टू फ्लो मॉडल जो है वो बेहतरीन नहीं हो रहा है। बट जो स्टॉक टू फ्लो मॉडल है वो BITCOIN के तौर पर काफ़ी अच्छा वर्क करता है, और BITCOIN की जो सप्लाई है वो आने वाले समय में अभी फुल होने में भी अभी हमारे पास 100 साल लगभग लग जाएंगे। तो BITCOIN के जो 21 मिलियन कॉइन्स हैं उनको पूरा होने में लगभग अभी 100 साल लग जाएंगे। इसलिए BITCOIN जो है वो अभी भी यहाँ पर अगले 100 साल तक तो आप ये मान सकते हो कि BITCOIN बढ़ता रहेगा। अब उसके बाद तो MICHAEL SAYLOR ही नहीं रहेंगे तो कौन बोलेगा कि हाँ MICHAEL SAYLOR ने बोला था कि bitcoin will go forever. बात कर ले सिटी ऑफ फिलाडेल्फिया की, जो रोल आउट कर रहे हैं खुद की own blockchain initiative. City official said they are seeking comments from crypto innovators on how to integrate blockchain within the municipal government. यानी जो उनकी गवर्नमेंट है, गवर्नेंस है, जिस तरह से सरकारी काम हो रहे हैं उसमें किस तरह से ब्लॉकचेन को काम में लिया जा सकता है, उस पर उन्होंने सुझाव मांगे हैं क्रिप्टो इनोवेटर्स से। तो देखते हैं किस तरह के सुझाव आते हैं, किस तरह से इसको यूज़ करते हैं। तो गाइस आज के एपिसोड में इतना ही। मैं आप लोगों से अगली वीडियो में मिलूंगा। मैं फिर से बता दूं कि मैं किसी से पैसे नहीं मांगता, किसी को मैसेज नहीं करता। एंड प्लीज़ अगर आपसे कोई पैसे मांग रहा है किसी भी तरह से UDEMY कोर्स के अलावा, UDEMY की वेबसाइट पर Official Website है जो कि इतना बड़ा टीचिंग, अ, प्लेस है, वहाँ पर जाकर हमारे कोर्स को ज़रूर चेकआउट करिएगा। बाकी उसके अलावा किसी भी तरह का पैसा मैं आप लोग से नहीं ले रहा हूँ फिलहाल। एंड आप लोग बच के रहिएगा, स्कैमर्स भी हो सकते हैं। Your money is your responsibility, kindly think before sending और spending. Thank you so much guys आज के सेशन में आने के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।